हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं कच्चा टमाटर का एक करी South Indian स्टाइल में नारियल के साथ। इसे कूट भी कहा जाता है। एक ग्रेवी वाला डिश है और बहुत ही स्वादिष्ट है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। मुझे उम्मीद है आपको ये करी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए देखते हैं कच्चा टमाटो का करी कैसे बनाया जाता है। इसके लिए हमने ले लिए हैं आधा किलो कच्चा टमाटो। इसमें लगभग चार से पाँच लोगों के लिए सब्जी बन जाएगा। इसके अलावा हमने लिया है दो से तीन चम्मच Dessicated coconut यानी कि नारियल का पाउडर। इसके बदले आप खिसा हुआ नारियल भी ले सकते हैं। फिर हमने लिया है दो से तीन चम्मच साबुत धनिया दाल, नमक स्वाद अनुसार, एक चुटकी हींग, घी दो से तीन चम्मच, एक चम्मच चना दाल, कुछ कड़ी पत्ते, दो से तीन सूखे लाल मिर्च, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो सूखे लाल मिर्च तड़का के लिए, एक चम्मच Urad dal और एक चम्मच राई। इसके अलावा हमने ले लिया है एक छोटा कप मूंग दाल। सबसे पहले हम कच्चा टमाटर को काट लेंगे कुछ इस तरह। बहुत बड़ा भी नहीं काटेंगे, छोटा भी नहीं, मीडियम साइज़ में काट लेंगे इसे। बहुत छोटा काटेगा तो ये गल जाएंगे। इसे हमने एक बर्तन में रख लिया है। अब ये बर्तन को हम कुकर में रख देंगे। अभी इसमें डाल देंगे हम मूंग दाल, अच्छे तरह से धो के डालेंगे इसे, दो ग्लास पानी और कुछ हल्दी पाउडर। फिर इसे हम इसे ढक के पका लेंगे चार से पाँच सीटी तक। इसे अब हम निकाल दिए हैं क्योंकि चार से पाँच सीटी हो चुका है। अब हम एक पैन ले लेते हैं गैस में, इसमें डाल देते हैं चना दाल और उसे रोस्ट करते हैं हल्का से। इसमें तेल नहीं डालना है, ड्राई रोस्ट करना है। इसे इसका फ्लेवर अच्छा से आता है। इसके बाद उसी कढ़ाई में हम साबुत धनिया दाल को भी रोस्ट कर लेंगे, सूखा भुनना है इन्हें। फिर सूखे लाल मिर्च और लास्ट में Dessicated coconut यानी कि नारियल का पाउडर। अब इन सारे भुने हुए आइटम्स को हम डाल देंगे मिक्सी में। नारियल शुरुआत में नहीं डालते हैं, अभी थोड़ा पीसने के बाद इसमें डालते हैं, नहीं तो उसका तेल निकलने का चांस होता है। अब है हमारा पाउडर, मसाला पाउडर रेडी हो गया है। हम इसे एक कप में निकाल के अलग रख देंगे। अभी हम एक कढ़ाई ले लेते हैं गैस में। जो प्रेशर कुकर में हमने कच्चा टमाटर को पकाया था वो इसमें डाल देंगे पानी के समेत। फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच चीनी, नमक स्वाद अनुसार, और इसे काफ़ी देर तक उबलने दें। हमने वीडियो का इस बात को फास्ट फॉरवर्ड में किया है ताकि आपका समय का बचत हो। अब इसमें डाल देते हैं जो हमने मिक्सी में पीस के रखा है मसाले का पाउडर, और फिर इसे उबलने दें कुछ देर तक।
ये कूट उबल के तैयार हो गया, हमने इसे गैस में से उतार दिया है। अब इसका तड़का तैयार करेंगे। इसके लिए हमने लिया एक छोटा कढ़ाई, इसमें डाल दिया घी, फिर राई, सूखे लाल मिर्च, उड़द दाल और कड़ी पत्ते। आखिर में इसमें डाल देते हैं एक चुटकी हींग। ये तड़का तैयार हो गया, इसे हम डाल देंगे अभी कूट के ऊपर। इसमें बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है तड़के डालने के बाद भी। तो ये कूट हमारा तैयार हो गया कच्चा टमाटर का। इसे हमने यहाँ प्लेटिंग किया है। अचार, सलाद, स्टीम्ड rice, केले के चिप्स और एक कूट के साथ। तो ये वन डिश मील या वन बॉल मील हो जाता है। ये बहुत स्वादिष्ट है और बनाने में भी बहुत आसान है, जैसा आपने देखा। इसे आप ज़रूर घर में ट्राई कीजिए और कमेंट्स में लिखिए आपको पसंद आया कि नहीं। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम और भी वीडियोस आपके लिए लेके आ सकें।
ऐसे और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।